थोड़ा दुनिया से हट कर चल लीग पर तो सभी चल लेते हैं कभी इतिहास को पलट कर चल कभी इतिहास को पलट कर चल अधनी अध्यक्ष में होते हैं दूद का दूद पानी सा पानी निर्ने करने वाला निर्नायक मंदल मंचपर्दी राजमार गणमाने अधिधी गण गुरुजन शक्ति फिर फिर फिजालें से आई केल पतिवादी साथियों या उबस्तित मातरी श साचा करना चाहती हूँ, मैं आश्या करती हूँ कि आख में देती हूए मेरा मनूबर बढाएंगे। जब आंखों में अर्मान और माल लिया मन्सिल को अपना माल लिया और आसाल क्या। पिर पुश्किल क्या और आसान क्या बस ठाल या तो ठाल या बस ठाल या तो ठाल या शिक्षा किसी भी समाज और राश्चा भूलादार होता है यह ऐसा अस्थ है जो कि मनुश्य को सब्धे समाजिक बनाता है शिक्षित समाज का निर्माण हम कभी कर पाएंगे जब सभी लोग अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे परिवार से ही समाज बनता है यकि परिवार शिक्षित होगा तो स्वेमी शिक्षित हो जाएगा कुछ चाहती कुछ सपना था जीवन में कुछ कर दिखाने की नई शिक्षा नीती की बाच्षडी हासिल कुछ नया कर जाने की क vibration करने का правuma करने कि द्धन अरजित करना नहीं है करने का अरफ है मनेश्य का संपुर्ट विकास होना तो जाथाखा भादी पीडिकों की ims को आज शिक्षा में किये नई बदलाफ, ताकि हर किसी को मिले रोजगार, ना रहे कोई भी भूखार गरीब, यही तो है नई शिक्षानीती का आदार, यही तो है नई शिक्षानीती का आदार, नई शिक्षानीती का मुख्या उदेशो एकषटी को गुशल बनाने के साथ साथ, जिस ख्षेतर में उन्हें प्रशिक्षिक करना, कहा भी गया है कि बुद्धी हिन को बुद्धी देदी, अज्यानी को ग्यान, शिक्षा से ही बन सकता है मेरा भारत महान, शिक्षा से ही बन सकता है मेरा बारत महान नई शिक्षा निती 2020 की बात करते समय हमें यो जानना भी अतन ताशक है कि आखिर इसमें क्या बदला हुए पहले सतम छात्रों की शंताओं का आखिलेंग करने पर जोर दिया ताकि रंटाफिकेशन पतिदी को नश्ट कराया जाए द तूसरा पतम निश हिं ले वार्य शिक्षा का प्राप्दार तेन वर्स नी पर से प्रावर्श करना डेख आखिया गया जोकि पहले 5 वर्स नी थी परणाल्यके स्थान पर पांजमात तेन जमात तेन जमात चार फ़र्मुला लागू क्या जाए गां सात्हीं बच्चों को अनेगती वीडियो में भी सम्मिलित क्या जाएगा नहीं शिक्षानीती का यहाँ परिवर्तन करेगा छात्रों की शम्ताओं का आगलन करेगा छात्रों की शम्ताओं का आगलन दस जमाद दो से हटकर पांच जमाद तीन जमाद तीन जमाद तीन जमाद चार बना पार्मुला यहाँ नहीं सब पुंडराश का हसला इसी प्रचाधी तक देश में शिक्षित नाद्री का बड़ा महत्व होता है शिक्षा के द्वारा उन आर्थिक आशक्ताओं को पूरा करने के लिए हर सरवर्च जनशक्ति का विकास होता है शिक्षा वहाँ आधार है जिस पर अनुसंदार के विकास को बल ले का है इत्यारी लागू के जिससे हर प्रती सम्मान रूप से शिक्षा रूपी दिपटो को पागर अपने अध्यार रूपी जिवन को प्राज्वलिक कर सके, मुश्किल नहीं है कर दो अपने रविझा शोटानों कि bisher ऑट डुता हएं लगे एतकाँ停ांट एक अदल एक रेवाय ज", कर दो नहीं जानता नई शिक्षा ने थी हमें बताती है रुकावटे आती है सफलता की रहा में यहाँ कौन नहीं जानता यहाँ कौन नहीं जानता फिर भी वो मंजिल पा लेता है फिर भी वो मंजिल पा लेता है जो कभी हाँ नहीं बाता घंडवाद जाहिं जाह भारत